असलाम अलेकुम दोस्तों तो कैसे हैं आप सब मेरा वीडियो बनाने का मक्सद इतना था कल मेंने न्यूस देखिए यूट्यूब को बैंड करें पाकिस्तान में इसका अंदिया दिया है सुप्रीम कोड में यूट्यूब को बैंड किया जाए पहले भी यूट्यूब बैंड हो चुकता तकरिबन 2012 के 2014 में यूट्यूब बैंड करने की वज़ा इस पर घलत पोस्टेंग शेयर करना वीडियो अगरा जो घलत होते हैं इसी वजह से सुप्रीम कोड में यूट्यूब को बैंड कर दिया है अब खूद बताया मजे इन चंद वीडियो की खातर इतने बड़े प्लैटफॉर्म को क्या बैंड करना चाहिए जिससे बहुत सारे लोग गरीब लोग जो यूट्यूब पर हैं इसी से कमार हैं और ये अब इसके पीछे लगए हैं इनको टिक टॉक बैंड करने चाहिए ना टिक टॉक पे जादा बे शर्मी और ऐसी घडिया वीडियो जो सारे थोग देखते हैं तिक टॉक पर आप होते यूट्यूब से तो इतनी चल्दी नहीं मिलती ना टिक टॉक टॉक पर तो आप होती तो मेरा यह मकसद था कि मैं यह नहीं कहना चाहता कि टिक्टॉक को बैन ही कर दिया जाए मैं सिर्फ कह रहा हूँ कि जो घलत है तो घलत है बाकी यूट्यूब बैन करना बहुत ही नुकसान है यह बोल रहे थे न कि बाकी मुलक में भी बंद है यूट्यूब तो मादरत के साथ यूट्यूब सिर्फ और सिर्फ तीन या चार मुलकों में बैन है बड़ी जाता मुलकों में नहीं और पाकिस्तान कोई छोटा मुलक नहीं है जहां बैन करनी चाहिए पाकिस्तान भी माशाला यूट्यूब के मामले में आगे जा चुका है तो बस यही कह सकता हूँ कि यूट्यूब को बेंड नहीं किया जाए पाकिस्तान में यह बहुत ही अच्छा प्लैटफार्म है सबके लिए मैं भी अपनी हुआया हूँ सब चाहता यूट्यूब पे यह यह करूँगा कि यूट्यूब के मतलग कCR भाव होते हैं ऱो क्या करना चाहते हैं तो यूट्यूब द्वादा करें बेन ना हो क्यूंके पी-ट्ई पतत ने इसको कब बेन बेन करते हैं अब खुदानाख ज़ता यूट्यूब बेन हो भी तो कोई पता निकभ अन बेन हो या बेन ही चला रहे हुआ तो लास्ट पे एक होँगा कि यूट्यूब को बेना कि आजाए उन वाइलेशन बैड वीडियो को हटा दिया जाए और यूट्यूब को पाकिस्तान में बेना कि एक है नहीं चाहूंगा तक हाल लगेगा, गहर में रहेगा, आप से फ्री हेगा